दोस्तों Google ने एक payment app लॉंच किया है जिसका नाम है तेज और उस app की मदद से आप किसी से भी पैसे का लें दिन काफी आसानी से कर सकते हो साथ ही साथ यहाँ पर अगर आप refer and earn के थुरू जाओगे तो यहाँ पर आपको 51 रुपीज का cashback भी मिलेगा कैसे आपको करना है sign up, कैसे आपको करना है refer and earn और कैसे पैसे का लें दिन करते हैं तो इस वीडियो को पूरा end तक देखेगा ताकि आपको जित्ते भी information चाहिए होगा इस app के regarding वो इसी वीडियो में आपके clear हो जाए So hi guys, this is your friend Abhijit and you are watching note review, so let's get started दोस्तों सबसे पहले आपको तेज का application install करना होगा, तो जो link है उसका मैंने description section में link दे दिया है उसका use कीजिएगा और फिर उसके बाद आपको redirect कर दिया जाएगा Google Play Store में, आप जब redirect हो जाएगा तो यहाँ पे आपको install पे click करना है और इस app का size किवल 7 MB है, उसके बाद यह जब install हो जाए तो open पे आपको simply click कर देना है उसके बाद तेज का application खुल लाएगा और यहाँ पे आपको बोला जाएगा welcome to तेज और यहाँ पे जो भी आपका preferred language होगा उसे आप select कर लीजेगा, फिलाल के लिए मैंने English पे select करके next पे click किया है उसके बाद आपको अपने bank से जो link number है उसको यहाँ पे input करना होगा और उसके बाद आपको next पे click करना होगा यहाँ पर फिर आपसे पूछा जाएगा कि आप कौन सा email address को use करना चाहते हैं और इस account से link करना चाहते हैं अगर आपका multiple account होगा जो की Gmail से link होगा तो वहाँ पर सारा details आ जाएगा आप जो भी choose करना चाहो उससे choose कीज लिएगा उसके बाद next पे click कीजिएगा इमेंट उसे continue पे तो यहाँ पर आपसे OTP का verification किया जाएगा अगर आपका number आपके phone पे रखा हुआ होगा इमेंट उसे लगा हुआ होगा तो यह directly verify हो जाएगा यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा message आ गिया है मैं जो OTP है उसे enter करके next पे click कर देता हूँ तो इस तरीके से यहाँ पर सारे details verify हो जाने के बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि create कीजी अपना google pin या फिर हो सके तो आप अपना screen का जो lock pin है उसे भी use कर सकते हैं तो मैं ज़्यादा secure होने के लिए create कर लेता हूँ google का pin उसके बाद continue पर click करूँगा मैं तो यहाँ पर मेरा सारा verification हो जाएगा और मेरा finally account खुल जाएगा उसके बाद बात आती है कि हमें कैसे अपने bank को link करना है तो bank को link करने के लिए बहुत ही असान तरीका है दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि add bank का option आ रहा है उपर के तरफ वहाँ पर आप click कीजिएगा तो यहाँ पर जो भी आपका bank होगा यहाँ पर आप select कर लीजेगा फिलाल मेरा DBS का bank है मैं select कर लेता हूँ DBS का bank और यहाँ पर जो मैंने number दिया था वो seem 2 है वहाँ पे select करके मैं OK पे click कर देता हूँ तो यहाँ पे मेरा securely finding account करके जो option है वो होगा और आप नीचे देख सकते हैं कि यह ICICI के through verify किया हुआ है तो यहाँ पे मेरा balance कट गया है दोस्तों तो थोड़ा सा balance आपको भी कटाना होगा उसके बाद यह finally verify हो जाएगा एक बार verification होने के बाद आपका यहाँ पे पूछा जाएगा कि आप अपना UPI इंटर कर सकते हो अगर आपने पहले से बना रखा होगा तो और अगर आपने नहीं बनाया होगा तो यहाँ पे आप simply click किजेगा यहाँ पे click करने के बाद आपसे पूछा जाएगा आपके bank account का details I'm into से जो आपका card details है तो उसका last six digit आप इंटर कर दीजिएगा और expiry date इंटर कर दीजिएगा फिलाल मैंने सारे details को blur कर दिया है और उसके बाद फिर यहाँ पे आपका gathering information हो जाएगा और एक बाद सारे information जब सब select हो जाएगा तो यहाँ पर आपका OTP आएगा और यहाँ पे आपको enter करना होगा अपना UPI pin तो मैं सारे details को फटाफट clear कर देता हूँ उसके बाद आपको दिखाता हूँ कि आगे का process क्या है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि adding bank account का option यहाँ पे दिख रहा होगा आपको उसके बाद जैसे ही यह जब verify हो जाएगा तो आप देख सकते हैं कि मेरा bank account add हो चुका है और इसी तरीके से अब मैं transaction के लिए ready हूँ तो उपर भी आप देख सकते हैं कि एक message आचुका है दोस्तो अब बारी आती है कि कैसे मैं किसी से भी पैसे का request कर सकता हूँ तो किसी से भी पैसे को request करना हो या send करना हो तो आपको यहाँ पे new पे click करना होगा और यहाँ पे जो भी आपको select करना है कीजिए मैं अपने फिलाल अभी दोस्त को request कर लेता हूँ कुछ पैसे तो यहाँ पे मैं उसको select करके request पे click करूँगा और फिलाल मैं 50 rupees request कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं next पे click कर देता हूँ एक बार और मुझे next पे click करना होगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि request का option आ गया है एक बार request जब हो जाएगा तो requesting होने लगेगा तो इस तरीके से आप अपने दोस्तों से पैसे request कर सकते हैं जो कि तेज का application यूज करते हैं और इनके सगर नई भी करते हैं तो आप किसी भी bank का जो transaction का जो gateway होता है जैसे कि UPI या फिर अलग तरीके से IFAC code डाल करके तो अभी आप तरीके से पैसे भी भेज सकते हो इसके लावब एक और अच्छा option यहाँ पर दिया गया है दोस्तों कि अगर आप यहाँ पर simply tap करते हैं तो जैसे gender पर आप use करते हो उसी तरीके से pay कर सकते हैं अगर आपका दोस्त आपके नजदीक होगा तो और उसे भी click करना होगा उसका alternate जैसे pay तो उसको receive अगर आपने receive किया है तो उसे pay करना होगा तो इस तरीके से आप pay कर सकते हो पैसे और एक और चीज मैं आपको दिखा देता हूँ कि reward मुझे कितना मिला है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मुझे 102 रुपे का reward अभी तक मिला है 51-51 का cashback और एक बार और मैं दिखा देता हूँ आपको transaction history तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे एक दोस्त ने मुझे पैसे भेजे थे तो उस वज़ा से मुझे मिला है 51 रुपीज का दो बार cashback हाला कि थोड़ा time लगता है बट फिर भी मिल जाता है पैसे अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसे आप share कर सकते हो अपना invite link त दोस्तो तो use कीजिएगा नीचे जो description section में ने link दिया है और finally आप install कीजिए और बहुत अच्छे से इसका use कीजिए तो दोस्तो अब तक आपने देख लिया कि कैसे sign up करते हैं कैसे transaction करते हैं और साथी साथ कैसे refer and earn करते हैं और मेरे जो history था transaction का वो भी आपने देख लिया अ अब आपके मन में जो सवाल आ रहा होगा उसके बारे में मैं थोड़ा सा बात करना चाहूँगा कि अगर in case आपके मन में ऐसा कुछ सवाल आ रहा है जो कि इसी वीडियो में आपके clear हो जाए तो सबसे पहला सवाल है कि क्या ये app certified है या फिर नहीं तो जी हां ये बिलकुल certified ये गूगल का app है पहला बात दूसरा बात कि यहां पर आपको access bank HDFC और ICICI bank के through powered है ये app तो यहां पर घवरानी की जरूरत नहीं है दूसरा सवाल जो आपके मन में आ रहा हो कि कितना minimum transaction करना होगा जिस वजह से मुझे cashback मिलेगा और कहां वो cashback मेरे wallet पे जाएगा या फिर bank account में तो सबसे पहला बात ये है कि जो भी cashback आपको मिलेगा वो आपके directly bank में जाएगा इस बात का ध्यान रखियेगा यहां पर कोई wallet का option नहीं है दूसरा बात ये है कि आपको minimum 50 रुपीज का transaction करना ही पड़ेगा तभी आपको मिलेगा 51 रुपीज का cashback तो इस चीज का ध् नहीं बस यहां पर payment mode होना चाहिए UPI का तो definitely यहां पर UPI का ही payment mode दिया गया है चौता सवाल यह आ रहा हो आपके मन में कि क्या यहां पर आप मैं recharge कर सकता हूँ DTH का recharge या phone का recharge या फिर कुसी other type का recharge तो अभी ऐसा कुछ option नहीं दिया गया है हो सकता है कि आपको future में बहुत सा आप है वो launch हुआ है इस वज़े से थोड़े से बग हैं जिसकी वज़े से यह app थोड़ा सा slow response कर रहा है तो मैं Google से expect यहीं करता हूँ कि within a week यह सारे बग fix हो जाएगा क्योंकि मैंने भी इस पर feedback दिया है Google को तो हो सकता है कि कुछ अच्छा सा response देखने को मिल रहा है और जो मुझे cashback मिला था तकरीबन मुझे जहां तक याद है within an hour मिला था तो इस चीज़ का ध्यान जरूर रखेगा दोस्तों तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको समझाने की कोसिस की कि कैसे आपको app यूज करना है क्या interface है finally आपको कैसे refer and earn करना है अगर आपको वीडियो तो प्लीज लाइक कीजिएगा वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं और दोस्तों जाते जाते मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और जो बेल आइकन दिख रहा है उसको प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसे ही मैं व यूडियो में थाइक्स अलॉट फॉर वाचिंग